हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल क्रैश एजुकेशन में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज जो यह लाइव टाइमिंग टेस्ट है ये हमारे चैनल का सबसे पहला टेस्ट है और इस टेस्ट में टोटल 10 क्वेश्चन है और 10 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पे आपको 10 सेकंड का समय दिया जाएगा। तो यह जो क्वेश्चन है टोटल हिंदी क्वेश्चन है। तो चलिए बिना समय को गवाए हम शुरू करते हैं। उससे पहले हम आपको कहना चाहेंगे कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर यह लाइव अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं कि यह जो लाइव है हमारे चैनल पे प्रत्येक दिन होगा, क्योंकि आप सभी लोगों को भली भांति पता है कि परीक्षा में अगर आपको बेहतर मार्क चाहिए तो उसके लिए set practice, mock test, live test देना अनिवार्य होता है। तो इसी कारण हम प्रत्येक दिन अपने चैनल पे टेस्ट रखे हैं। तो चलिए आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था में संभव है? साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था में संभव है? ऑप्शन ए है सामंतवादी व्यवस्था, ऑप्शन बी है पूंजीवादी व्यवस्था, ऑप्शन सी है समाजवादी व्यवस्था और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो चलिए आपका 10 सेकंड का समय पार होता हुआ, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समाजवादी व्यवस्था। साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान समाजवादी व्यवस्था में संभव है। अब हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन है, पंडित बिरजू महाराज का जन्म कब हुआ था? पंडित बिरजू महाराज का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन ए है 4 फरवरी 1938, ऑप्शन बी है 4 फरवरी 1937, ऑप्शन सी है 4 फरवरी 1936 और ऑप्शन डी है 4 फरवरी 1935। तो दूसरा का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पंडित बिरजू महाराज का जन्म 4 फरवरी 1938 ईस्वी को हुआ था। तो दूसरा का right answer option number A हो जाएगा। अब हमारा 3 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है, ला मादामोजेल द अविन्यो किसकी कृति है? यानी इसका शॉर्ट रूप अविन्यो जो है किसकी कृति है? Option A Leonardo da Vinci, option B Picasso, option C Rabindranath Tagore और ऑप्शन डी विसेंट वैन गो।
चलिए इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पिकासो। अभिनय जो है पिकासो की कृति है। अब हमारा चार नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, मछली कहानी में किस वर्ग का चित्रण किया गया है? मछली कहानी में, मछली जो कहानी है उसमें किस वर्ग का चित्रण किया गया है? ऑप्शन ए है उच्च वर्गीय परिवार, ऑप्शन बी है निम्न वर्गीय परिवार, ऑप्शन सी है निम्न मध्य वर्गीय परिवार और ऑप्शन डी है मध्य वर्गीय परिवार। तो चार नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा निम्न मध्य वर्गीय परिवार। मछली कहानी में निम्न मध्य वर्गीय परिवार का चित्रण किया गया है, इसलिए चार का right answer option number C हो जाएगा। अब हमारा पांच नंबर क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खां के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है? बिस्मिल्लाह खां के साथ किस मुस्लिम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है? ऑप्शन ए है ईद, ऑप्शन बी है बकरीद, ऑप्शन सी है शब-ए बारात और ऑप्शन डी है मुहर्रम। तो पांच का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मुहर्रम। बिस्मिल्लाह खां के साथ मुहर्रम पर्व का नाम जुड़ा हुआ है, इसलिए पांच का right answer option number D हो जाएगा। अब चलिए, अब हमारा छह नंबर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के अनुसार उदात्त व बढ़िया शिक्षा क्या है? महात्मा गांधी के अनुसार उदात्त व बढ़िया जो शिक्षा है वो क्या है? ऑप्शन ए है आध्यात्मिक शिक्षा, ऑप्शन बी है यांत्रिक शिक्षा, ऑप्शन सी है अहिंसा प्रतिरोध और ऑप्शन डी है साक्षरता। तो चलिए छह का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अहिंसा प्रतिरोध। महात्मा गांधी के अनुसार जो बढ़िया शिक्षा है वो अहिंसा प्रतिरोध है, इसलिए छह का right answer option number C हो जाएगा। अगर यह लाइव सेशन आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज इसे लाइक अवश्य करिएगा। अब हमारा सात नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है कि वाणी कब बीस के समान हो जाती है। इसमें मात्र और मात्र आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। वाणी जो है कब बीस के समान हो जाती है? ऑप्शन ए राम नाम के बिना, ऑप्शन बी तीर्थ यात्रा के बिना और ऑप्शन सी है ज्ञान के बिना। तो वाणी कब बीस के समान हो जाती है? तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, राम नाम के बिना जो है वाणी बीस के समान हो जाता है, इसलिए सात का right answer option number A हो जाएगा। अब चलिए, अब आप, आपका आठ नंबर क्वेश्चन है कि रसखान के रचना काल के समय किसका राज्यकाल था? जब रसखान का रचना काल के समय किसका राज्यकाल था? ऑप्शन ए है अकबर, ऑप्शन बी है हुमायूं, ऑप्शन सी है जहांगीर और ऑप्शन डी है औरंगजेब।
तो आठ का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जहांगीर। रसखान के रचना काल के समय जहांगीर का राज्य था। तो आठ का right answer option number C हो जाएगा। अब आपके होम स्क्रीन पर नौ नंबर क्वेश्चन आता है, कवि ने परंजय किसे कहा है? कवि ने परंजय किसे कहा है? ऑप्शन ए कृष्ण को, ऑप्शन बी सुजान को, ऑप्शन सी बादल को और ऑप्शन डी हवा को। तो नौ का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बादल को। कवि ने पर्जन्य बादल को कहा है, तो इसलिए नौ का right answer option number C हो जाएगा। और मेरे प्यारे छात्रों, आप सभी को बता दें कि जो इस टेस्ट में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड लाएगा उसका नाम और पूरा डिटेल्स हम अपने कम्युनिटी टैब में उसे सेंड करेंगे, वहाँ पे पोस्ट करेंगे, तो अच्छे तरीके से आंसर दें। चलिए हमारा दस नंबर क्वेश्चन आपका जो कि लास्ट क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन, दस नंबर क्वेश्चन है कि प्रेमघन अपना आदर्श किसे मानते हैं? प्रेमधन अपना आदर्श किसे मानते हैं? ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है विवेकानंद, ऑप्शन सी है रविंद्रनाथ टैगोर और ऑप्शन डी है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इस लाइव सेशन में हमने दस क्वेश्चन को रखा था। अगर लाइव सेशन अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना ना भूलें और चैनल पे पहली बार आए हैं और प्रत्येक दिन अगर आप लाइव सीरीज देना चाहते हैं, मॉक टेस्ट देना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बगल में एक बेल आइकन होगा उसको प्रेस कर लें ताकि जब भी हम लाइव टेस्ट लें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए और आप लाइव में सम्मिलित हो सकें। तो चलिए मिलेंगे अगले दिन, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।